नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित, आप देख रहे हैं every paisa matters. और हमारे एक दर्शक ने हमारे साथ ये कैलकुलेशन की शीट शेयर करी है जो उनके उनके एम्प्लॉयर ने दी है। और इस एक्सेल शीट से हमारे पास काफ़ी सारी कैलकुलेशंस जो है वो क्लियर हो जाती है, काफ़ी सारा हमारे पास डेटा क्लियर हो जाता है, काफ़ी सारे हमारे डाउट्स क्लियर हो जाते हैं कि हमें कितना अमाउंट जो है जमा कराना है और उसको कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं बहुत ही आसान वन स्टेप के अंदर, वो भी मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। ये जो हमारे दर्शक हैं, इनकी बर्थ डेट जो है वो ट्वेल्थ जनवरी 1957 है और डेट ऑफ ज्वाइनिंग जो इनकी थी ईपीएस की वो थी twenty second March 1990। Actually EPS तो स्टार्ट हुआ था 1995 में, लेकिन इनकी जॉब स्टार्ट हुई थी 1990 के अंदर। और जो एज ऑफ रीचिंग 58 ईयर्स है वो है twelfth of January 2015। For some reason इनकी जो कंट्रीब्यूशन स्टार्ट हुई है अपनी कंपनी में वो स्टार्ट हुई है फर्स्ट ऑफ मार्च 1995 के साथ। तो अगर आप याद देखेंगे, सॉरी फर्स्ट ऑफ मार्च 1996 से, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो 1996 में सबसे पहले की सैलरी क्रेडिट यहाँ पे दिखाया हुआ है और इनकी जॉब चल रही थी टू थाउजेंड फिफ्टीन तक। तो ट्वेल्थ जनवरी 2015 को इनकी लास्ट क्रेडिट हुआ हुआ है जो कि है 53,095। ओवर द ईयर्स इनकी सैलरी जो है इंक्रीज होती रही है, ग्रेजुअली इंक्रीज होती रही है। अब ये बेसिक प्लस डीए रहा है या बेसिक प्लस डीए या रिटेंशन अमाउंट रहा है, जो भी अमाउंट रहा है वो ओवर द ईयर्स इंक्रीज होता रहा है। और इस कैलकुलेशन शीट से जो इनके पास समरी निकल के आई वो इनके एम्प्लॉयर ने बोला कि आपको हायर पेंशन अवेल करने के लिए five lakh fifty five thousand rupees जमा कराने पड़ेंगे। अब यहाँ से इस पर्टिकुलर शीट से दो से तीन बातें हमारे पास समझ आती हैं। एक तो बात ये समझ आती है कि जो हमारा जो हम जो हमारा अमाउंट है वो कैसे कैलकुलेट हो रहा है। इस केस के अंदर फाइव थाउजेंड रुपीज़ की, सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ की और और फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ की जो सीलिंग थी, अलग अलग टाइम पे इन्होंने सीलिंग रखी हुई थी। तो फाइव थाउजेंड रुपीज़ की ईपीएस की सीलिंग है, उसके बाद सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड की सीलिंग है और इसके बाद हमारे पास जो फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ की सीलिंग है, ये सारी की सारी सीलिंग्स कैलकुलेशन के अंदर यूज़ हुई हैं। और अगर हम बात करते हैं इसके बाद कि कैसे इंटरेस्ट कैलकुलेशन हुई है तो वो भी यहाँ पे दिया हुआ है। लेकिन ये सारा का सारा एक पीडीएफ डॉक्यूमेंट में है और इसकी कैलकुलेशन क्या है उसको मैंने देखने की कोशिश करी कि क्या हम इस कैलकुलेशन को एग्जैक्टली बना सकते हैं जिससे हमारे पास किसी भी जो हमारे दर्शक हैं वो आराम से कैलकुलेट करके देख सके कि कितना अमाउंट जो है वो कैलकुलेट होके आ रहा है। तो उसके लिए मैंने एक एक्सेल शीट मेरे पास आई थी, ये मेरे मैंने नहीं बनाई लेकिन मेरे पास एक्सेल शीट आई थी, मगर उस पर मैंने उसको सिंप्लीफाई किया, काफ़ी सिंप्लीफाई किया इसको, ताकि आपको सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर सैलरी की डिटेल्स डालनी पड़े। तो अगर आप इसके अंदर सैलरी की डिटेल्स डालते हैं और फर्स्ट ऑफ नवंबर 2095, फर्स्ट दिसंबर 2095 को क्रेडिट हुआ होगा, तब से लेके यानी कि जब से ईपीएस स्टार्ट हुआ है तब से लेके अगर आप मार्च 2023 तक की वेजेस डालते हैं तो ये आपको कैलकुलेट करके बता देगा एग्जैक्टली कि आपको कितना अमाउंट जमा कराना पड़ेगा। और साथ में अगर आप आज जमा नहीं अमाउंट कराते हैं, आप कुछ टाइम बाद कराते हैं, तो उस केस में भी आपकी कैसे कैलकुलेशन होगी वो भी आपको बता देगा।
तो आपको करना क्या है इसके लिए मैं आपको थोड़ा एग्जांपल से ये समझा देता हूँ जल्दी से, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे क्योंकि I know आप लोग काफ़ी जो है एक्सेल शीट्स एक्सेल शीट देख के थके हुए हैं, मगर ये एक्सेल शीट काफ़ी परफेक्ट है और मैं आपको अभी कैलकुलेट करके भी दिखाऊंगा साथ ही के साथ में कि कैसे वैल्यूज़ इसकी परफेक्टली आती हैं। तो अगर हम देखें इन, इन्हीं जो सज्जन है इन्होंने डेटा दिया था, इन्होंने पहले महीने में इनकी सैलरी थी four thousand four hundred ninety eight rupees जो हमने यहाँ पे लिख रखी है, सेकंड मंथ में थी four thousand four hundred seventy one जो हमने यहाँ पे लिख रखी है, और इस तरीके से इनकी सैलरी जो चेंज हो रही थी वो लास्ट में थी इनकी salary fifty three thousand ninety five rupees, और अगर हम भी यहाँ पे जाते हैं तो हमारे पास अमाउंट आता है fifty three thousand ninety five rupees. अब यहाँ पे इन सज्जन का केस ऐसा था कि इन्होंने एक कंट्रीब्यूशन 2015 में रोक दी थी, मगर आज की डेट में जो है वो इनकी कंपनी कह रही है कि आपको हायर पेंशन के लिए अमाउंट जमा कराना है। तो इनका जो अमाउंट है वो एक्चुअली में होना चाहिए था समथिंग लाइक टू लाख समथिंग, क्योंकि 2015 तक, एक मिनट मैं स्क्रीन को थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, जो इनकी 2015 तक का अमाउंट बन के आता था वो ये था, तो इनका अमाउंट होना चाहिए था two lakh eighty nine thousand rupees, मगर उसके बाद उसके ऊपर इंटरेस्ट लगता रहा है, तो इसलिए इनको बोल रहे हैं कि five lakh fifty five thousand rupees जमा कराना पड़ेगा। और अगर हम इस एक्सेल शीट में जाते हैं, इस एक्सेल शीट में पहली, पहले में तो आपको सैलरी की डिटेल्स डालनी है, सेकंड में सारी कैलकुलेशंस दे रखी है, आपको कोई कैलकुलेशन खुद कुछ नहीं करना है, किसी आपको इंटरेस्ट रेट भी डालने की जरूरत नहीं है। हर साल का जो भी इंटरेस्ट रेट रहा है और किसी साल अगर अलग-अलग इंटरेस्ट रेट रहा है तो वो भी यहाँ पे डाला हुआ है, सब कैलकुलेशंस अपने आप हो जाएंगे। और ओवरऑल समरी में जब आप जाएंगे तो यहाँ पे आपके पास डिटेल आ जाएगी कि एग्जैक्टली कितना अमाउंट आएगा। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं कि एज ऑफ थर्टी फर्स्ट मार्च हमारे पास अमाउंट आता है five lakh fifty four thousand two ninety nine इनके केस के अंदर। ये एक्सेल शीट आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, नीचे मैंने लिंक दिया हुआ है इस वीडियो के, वहां से जाके आप टेलीग्राम चैनल पे जाके मैं इस एक्सेल शीट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो five lakh fifty four thousand two ninety nine rupees के अंदर आ, को इनको डिपॉजिट कराना पड़ेगा। और अगर मैं आपको पीडीएफ में भी दिखाऊं तो हमारे पास five lakh fifty five thousand eight eighty three था, जो कि फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का सिर्फ हमारा डिफरेंस रह जाता है। इसके अंदर 1.16% की कैलकुलेशन भी हमने कर रखी है। तो ये जो कैलकुलेशन है इस साइड पे ये है 8.33% की, और इस तरफ की जो कैलकुलेशन है ये 1.16% की। तो वो सारी की सारी कैलकुलेशन करके हमारे पास अमाउंट एग्जैक्टली आया हुआ है कि कितना अमाउंट हमारा होना चाहिए था। तो आप इस एक्सेल Calculator को डाउनलोड करके देख सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये भी दे रखा है कि अगर ये डिले होता है, फॉर एग्जांपल अब थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद जो कंपनीज है, क्योंकि अभी तक हमारे पास ये डिटेल नहीं आई कि कब तक जमा कराना है, अगर ये डिले होता है तो अगर ये थर्टीएथ अप्रैल तक करते हैं तो कितना अमाउंट आएगा, थर्टी फर्स्ट मई तक आता है तो कितना अमाउंट आएगा, so on and so forth. अगर आप वीडियो अभी तक देख रहे हैं तो एक लाइक पे क्लिक कर देना, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना। और यहाँ पे मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ कहता हूँ कि ये देखिए कि जो आपका टोटल प्रिंसिपल है वो बनता है इस केस के अंदर one lakh ninety three thousand rupees, लेकिन जो इंटरेस्ट उसके ऊपर देना पड़ रहा है वो पड़ रहा है three three lakh fifty seven thousand rupees, और इसलिए टोटल अमाउंट जो बन रहा है, और ये ईपीएस का अमाउंट सिर्फ बता रहा हूँ मैं, वो फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड बन रहा है। ये जो अमाउंट है ये है वन पॉइंट वन सिक्स परसेंट का एक्स्ट्रा वाला अमाउंट।
तो हमारा प्रिंसिपल के ऊपर हमें कितना ज़्यादा इंटरेस्ट देना पड़ेगा, इसके कारण आपका टोटल जो अमाउंट है वो कितना ज़्यादा हो जाता है, ये आप स्क्रीन पर आराम से देख सकते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है कि पेंशन फॉर्मूले की अभी तक हमारे पास कोई भी डिटेल नहीं है कि कौन सा पेंशन फार्मूला यूज़ होगा। EPFO ने अपने एक प्रोग्राम के अंदर काफ़ी क्लियरली बताया है कि पेंशन फॉर्मूले क्या क्या फ्यूचर में हो सकता है, उसका लिंक भी आपको इस वीडियो के एंड में मिल जाएगा, आप उसको देख सकते हैं। तो जल्दी आएंगे एक और वीडियो लेके। अगर ये पसंद आया तो लाइक पे क्लिक करना मत भूलेगा। मिलते हैं अगले अगले वीडियो में, तब तक के लिए बचाते रहे, कमाते रहे, because every paisa matters.